Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो का टॉपिक है एटॉमिक रेडियस और इसमें हम इसके टाइप्स के बारे में भी बात करेंगे और पीरियोडिक टेबल में वेरिएशन के बारे में भी। अब एटॉमिक रेडियस होता क्या है? एटॉमिक रेडियस एक्चुअल में वो डिस्टेंस है जो न्यूक्लियस के सेंटर से लेकर आउटर मोस्ट शेल जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो काउंट होता है। अब जो एटॉमिक रेडियस होता है वो किसी बॉल की तरह फिक्स रेडियस नहीं होता है। जब भी हमें एक atom का रेडियस मेज़र करना होता है तो जो दोनों एटम्स एक दूसरे को टच कर रहे हैं उनके न्यूक्लियस का डिस्टेंस निकालकर हम उसे हाफ से डिवाइड कर देते हैं। अब मेनली तीन तरह के एटॉमिक रेडियस होते हैं। First one is covalent radius, second is van der Waals radius and the third is metallic radius. तो अब हम सबसे पहले बात करेंगे कोवेलेंट रेडियस के बारे में। जब दो एटम्स एक दूसरे के साथ कोवेलेंटली बॉन्डेड होते हैं तो उन दोनों के न्यूक्लियस के बीच का डिस्टेंस हम मेज़र करके उसे हाफ में डिवाइड करेंगे तो वो कोवेलेंट रेडियस कहलाएगा। अब इसके बाद बात आती है vanderwaals रेडियस की। जब दो नॉन बॉन्डेड एटम्स, यानी कि उनके बीच में बॉन्ड तो नहीं है, वो एक दूसरे के नेबरिंग एटम्स हैं, तो उन दोनों एटम्स की न्यूक्लियाई डिस्टेंस को हाफ करने पर जो रेडियस हमें मिलता है वो vanderwaals रेडियस होता है। अब क्योंकि हम कोवेलेंट और vanderwaals दोनों रेडियस जान चुके हैं तो इनका एक छोटा सा कंपैरिजन भी देख लेते हैं। सबसे पहली बात, जो vanderwaals forces of attraction होते हैं वो बहुत वीक होते हैं, क्योंकि जो vanderwaals फोर्सेस हैं वो एक ऐसे एटम्स के बीच में होते हैं जो कि बॉन्डेड ही नहीं होते, तो उनका जो रेडियस होता है वो कोवेलेंट रेडियाई के कंपैरिजन में ज़्यादा बड़ा होता है। अब दूसरी चीज़ ये होती है कि कोवेलेंट बॉन्ड दो एटॉमिक ऑर्बिटल्स के ओवरलैपिंग से बनता है, जिसकी वजह से एक इलेक्ट्रॉन क्लाउड दोनों एटम्स में कॉमन होता है और इसी वजह से कोवेलेंट रेडियस हमेशा कम होता है vanderwaals रेडियाई से। अब इसके बाद हम बात करेंगे metallic रेडियस के बारे में, लेकिन उससे पहले आप metallic बॉन्डिंग जान लीजिए। एक मेटल लेटिस के अंदर पॉजिटिव कर्नल्स, जिन्हें हम मेटल आयंस भी कहते हैं, उनके और इलेक्ट्रॉन्स के बीच में जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है उसे metallic बॉन्ड कहते हैं। तो अब बात करते हैं metallic रेडियस की। जब एक metallic लैटिस के अंदर दो मेटल आयंस जो एक दूसरे के एडजेसेंट होते हैं तो उनके इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस को अगर हाफ कर दिया जाए तो जो हमें मिलता है वो होता है metallic रेडियस। अब अगर हम कंपैरिजन करें metallic रेडियस और covalent रेडियस का, तो एक metallic लैटिस के अंदर जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन मूव कर रहे होते हैं वो बहुत ही वीकली अट्रैक्ट होते हैं मेटल आयन से। और वहीं अगर हम बात करें कोवेलेंटली बॉन्डेड एटम्स के बारे में, तो उनके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो ज़्यादा स्ट्रांगली अट्रैक्ट होते हैं उनके न्यूक्लियस की तरफ, जिसकी वजह से अपने आप उनका जो रेडियस है वो कम होता है और इसी वजह से हमेशा metallic रेडियस ज़्यादा होता है as compare to covalent radius. तो अब अगर हम कंपैरिजन करें इन तीनों रेडियस का, तो सबसे बड़ा होगा vanderwaals, then metallic and then covalent.
अब बात करते हैं कि एटॉमिक रेडियस का पीरियोडिक टेबल में किस तरीके का वेरिएशन देखने को मिलता है। अब पहले बात करते हैं जब हम पीरियोडिक टेबल में लेफ्ट से राइट की तरफ चलते हैं, यानी कि अलोंग अ पीरियड, तब क्या होता है, एटम्स का साइज़ घटना शुरू होता है, कम होना शुरू होता है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए क्योंकि जैसे आप एक से अगले एलिमेंट पर जाते हैं तो उसके अंदर नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन एक एक करके बढ़ते हैं, लेकिन साथ में प्रोटॉन भी बढ़ता है और वो प्रोटॉन अब इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ ज़्यादा इफ़ेक्टिवली उसे अट्रैक्ट करते हैं, जिसकी वजह से धीरे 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 एटम्स का साइज़ छोटा होना शुरू हो जाता है। अब बात करते हैं टॉप से बॉटम की तरफ, यानी कि ग्रुप वाइज अगर हम वेरिएशन को देखें तो साइज़ बड़ा होता जाता है एटॉमिक रेडियस का। अब ऐसा क्यों? अब ऐसा इसलिए क्योंकि आप जब नेक्स्ट एलिमेंट पर जाते हो तो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन तो अब भी बढ़ रहे हैं, लेकिन जो इलेक्ट्रॉन एड ऑन हो रहे हैं वो एक नए शेल के अंदर एड ऑन हो रहे हैं, जिसकी वजह से अब जो इलेक्ट्रॉन है आउटर मोस्ट शेल के, उन पर जो अट्रैक्शन है न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन्स का, वो अब धीरे धीरे कम होना शुरू होता है। तो जैसे जैसे शेल्स बढ़ते हैं वैसे वैसे उनका साइज़ भी बढ़ना शुरू हो जाता है। तो अब आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching. Please like, share and subscribe my channel. Bye bye.